हेलो दोस्तों, welcome again. इस चैनल पे मैं आपके साथ शेयर करता हूँ यूरोप में मेरे साथ हुई इंटरेस्टिंग घटनाएँ। तो ऐसी ही एक इंटरेस्टिंग घटना आज आपके साथ शेयर करूँगा। तो ये घटना डील करती है सेलिब्रिटी कल्चर के बारे में। सेलिब्रिटी कल्चर क्या है? जैसे अपने यहाँ देखते हैं भाई, कोई जैसे एक्टर एक्ट्रेस किसी को दिख जाती है, भाग के लोग उसके पास साथ फ़ोटो खिंचवाते हैं, उसके ऑटोग्राफ लेते हैं। तो क्या यूरोप में भी ऐसा ही कल्चर है या अलग है? तो इसके बारे में एक मेरे साथ सच्ची घटना हुई थी, उसी को शेयर करूँगा, उससे आपको आइडिया लगेगा कि ये लोग कितने जो है अलग हैं, ये क्यों हैं, क्या इसकी इम्प्लीकेशन है, वो आप खुद से उसको जो है इंटरप्रेट करें। तो मैं जब पीएचडी कर रहा था, फ्राइबर्ग एक शहर है जर्मनी का, उसमें वो साउथ में पड़ता है जर्मनी के, स्विट्ज़रलैंड के पास में, और उसी शहर में रहता था जो जर्मनी की जो फुटबॉल टीम का कोच है, उसका नाम है योकिम। जो जर्मनी की नेशनल फुटबॉल टीम का कोच है वो भी उसी शहर में रहता था। तो आप आइडिया लगाइए कि वो कितना पॉपुलर बंदा हुआ, क्योंकि जो जर्मनी में फुटबॉल बहुत ही पॉपुलर है। 2016 में नहीं, दो 2014 में जो है फुटबॉल का वर्ल्ड कप भी जीता था जर्मनी ने। तो और जो ये फुटबॉल का कोच है, ये 2004 से लेके अब तक पिछले 16 साल से लगातार जर्मनी की जो है नेशनल टीम का कोच है। जैसे Cricket में देखोगे तो 2004 से अब तक पता नहीं कितने कोच आए और गए। तो ये जो है बहुत ही एक स्टेबल बंदा है, बहुत ही पॉपुलर बंदा है। तो ये भी उसी शहर में रहता था। तो, तो मैंने सुना हुआ था कि हाँ यहीं रहता है। तो एक दिन क्या हुआ कि हम, मैं और मेरे जो कलीग्स थे, जर्मन कलीग्स, उनके साथ में गया था बैडमिंटन खेलने। एक बहुत ही बड़ा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स था उसमें। तो हम जैसे ही घुसे तो वहाँ रिसेप्शन के पास मैंने किसी को खड़ा देखा। तो मैं सोच रहा यार ये कौन है, इसको कहीं देखा है। तो ऐसे सोचते सोचते मैं उसके बाजू से आगे निकल गया। जब थोड़ा और आगे निकल गया तब मुझे ध्यान आया, अरे यार ये तो योकिम है, जर्मनी का नेशनल कोच फुटबॉल का। तो मुझे एकदम झटका लगा, अरे यार। और जो मेरे कलीग्स थे वो सब आगे थे, मैं सबसे पीछे था। तो वो सारे, वो भी सारे निकल गए ऐसे ही। तो मैंने सोचा कि इन्होंने देखा नहीं क्या इसको। तो मैं भागा भागा आगे गया और बोला उनको कि तुमने देखा कौन खड़ा था वहाँ? तो उन्होंने कहा हाँ योकिम था। मैं कहा यार अजीब है, इनकी नेशनल टीम का कोच खड़ा था, इन्होंने कोई फोटो नहीं लिया, कोई उसके ऑटोग्राफ नहीं मांगे। तो ये तो इनका अलग ही कल्चर है कुछ, हमारे यहाँ तो अब टूट पड़ते इसके फोटो के लिए। तो ये मैंने देखा कि इनको कुछ अलग ही इनका एक Self-respect होती है, सेल्फ कॉन्फिडेंस होता है। ये ऐसे दूसरे के ऊपर नहीं भागते कि भी चलो कोई आ गया तो उसको फोटो लेने लग जाओ, उसको भगवान बना दो। तो ये एक अलग ही इनका कल्चर है। इसकी जो क्या इंटरप्रिटेशन है, क्या इसके रीजंस हैं, वो आप सोचें और कमेंट करें। तो ऐसी ही बातें दूसरी जो है मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा। Thank you.